नमस्कार, मैं हूं रमेश Naskar, Naskar Financial Services में आपका स्वागत है। What is good CIBIL rank, अच्छा CIBIL Rank क्या है? अच्छा CIBIL Rank क्या है वो जानने से पहले हम डिस्कस कर लेते हैं CIBIL Rank क्या है। कोई इंडिविजुअल कस्टमर लोन लेता है तो उसके बेसिस पे सिबिल स्कोर बनाया जाता है। कोई कंपनी के नाम पे लोन लेते हैं तो कंपनी का जो लोन हिस्ट्री है, क्रेडिट यूटिलाइजेशन है, उसका बेसिस पे CIBIL Rank बनाया जाता है। इंडिविजुअल कस्टमर जो लोन लेते हैं उनका सिबिल स्कोर होता है 300 से लेके 900 तक। जितना ज़्यादा स्कोर होता है उतना अच्छा है और जितना कम स्कोर है उतना ख़राब है। यहाँ पे 1 से लेके 10 के बीच में CIBIL Rank होता है। यहाँ पे जितना ज़्यादा होता है उतना ख़राब होता है, जितना कम रैंक होता है उतना अच्छा है। Number 1 is the best, number 10 worst माना जाता है। मगर कोई भी बैंक 1 से लेके 4 के बीच में रैंक होता है तो वहाँ पे उस कंपनी को आसानी से लोन दे देता है। मगर उससे ज़्यादा रैंक होता है, मान लीजिए रैंक 5 हो गया है, तो उस केस में हायर अथॉरिटी में अप्रूवल लेना पड़ता है, तभी जाके उस कस्टमर को लोन मिलता है। ज़्यादातर बैंक CIBIL Rank 5 होने में लोन देने में हिचकिचाता है, मगर CIBIL Rank 6 होने से उस कंपनी को लोन मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। वहाँ पे हायर अथॉरिटी से अप्रूवल लेके आना पड़ता है, तभी जाके उनको लोन मिलता है। सिर्फ वही नहीं, उस कंपनी का फिनेंशियल बहुत अच्छा होना चाहिए और जो मॉर्गेज दे रहा है लोन के लिए वो प्रॉपर्टी भी बहुत अच्छा क्वालिटी का होना चाहिए, तभी जाके लोन मिलता है। मगर ज़्यादातर बैंक 6 रैंक में लोन नहीं देता है। 6 से ज़्यादा रैंक होगा तो कोई बैंक से लोन मिलना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। वहाँ पे लोन मिलेगा तो कोई एनबीएफसी से लोन मिलता है जहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा होता है। तो हम ये मान सकते हैं कि 1 से लेके 4 रैंक अच्छा है। मैं यहाँ पे एक छोटा स्टोरी बताएंगे, उस स्टोरी के थ्रू ट्रांसयूनियन सिबिल को एक मैसेज देना चाहता हूँ और उसके साथ साथ ये स्टोरी सुन के आपको भी कुछ फ़ायदा हो सकता है। हम लोग इंडिविजुअल सिबिल रेक्टिफिकेशन के लिए बहुत ज़्यादा काम करते हैं, बहुत कस्टमर हमें मिलता है जिनका सिबिल स्कोर हम लोग बढ़ाते हैं, सिबिल रिपोर्ट रेक्टिफिकेशन करते हैं, मगर company credit report rectification का काम उतना ज़्यादा नहीं मिलता है। इसके अंदर में एक कस्टमर कुछ महीने पहले आया था जिनका सिबिल रिपोर्ट में बहुत सारा गलत एंट्री चलाया था। इसका मतलब दूसरे किसी कंपनी का लोन उनका सिबिल रिपोर्ट में चलाया था और वो लोन ख़राब था, उसके वजह से उनका CIBIL Rank ख़राब हो गया था और CIBIL Rank था उस टाइम पे 9। कभी-कभी डेटा मिक्सिंग के वजह से कोई कंपनी का लोन दूसरा किसी कंपनी का रिपोर्ट में चला आता है, तो ये रेक्टिफाई हो सकता है। हम लोग वहाँ पे रेक्टिफिकेशन भी कर-, किए थे, जितना सारा गलत लोन था वो हम लोग उनका सिबिल रिपोर्ट से हटा दिए थे और उनका CIBIL Rank भी थोड़ा अच्छा हो गया था। मगर 2 महीने पहले वही कस्टमर फिर से मेरे को फ़ोन किया और उन्होंने बताया था मेरा CIBIL Rank अभी बढ़ के फिर से एट हो गया है, जिसकी वजह से मेरे को लोन नहीं मिल रहा है। उन्होंने बिहार में रहते हैं, सिर्फ उन्होंने ये डिस्कस करने के लिए बिहार से कोलकाता चलाया मेरे से मिलने के लिए। हमने उनका सिविल रिपोर्ट एनालिसिस करके देखा है कि उनका कुछ महीने पहले ग्रेजुअली तीन महीने एस एम ए हुआ है और तीन महीने एस एम ए हो जाता है तो वो अकाउंट एन पी ए माना जाता है। मगर उसके बाद कस्टमर ग्रेजुअली लोन रिपेमेंट सही टाइम पे किए थे और अभी वो लोन क्लोज भी कर दिया है। और उनका जो एस एम ए हुआ था वो भी बहुत अनफॉर्चुनेट है, क्योंकि उन्होंने ज़्यादातर लिमिट यूटिलाइजेशन कर लिया था। लिमिट करीब 14 लाख का था और हर महीने उन्होंने ट्रांजैक्शन अच्छा ही करते थे, मगर मंथ का एंड डेट में जब बैंक इंटरेस्ट डेबिट करता था उस टाइम पे उनका लिमिट क्रॉस हो जाता था। उसके बेसिस पे वो लोन एस एम ए में चला गया। फिर भी वो कस्टमर नेक्स्ट महीने दो तारीख तीन तारीख में एज यूजुअल ट्रांजैक्शन शुरू किया और लिमिट गिरा। मगर जब लिमिट क्रॉस कर जाता है मंथ का एंड डेट में, तब वो अकाउंट को एस एम ए माना जाता है, क्योंकि कोई भी बैंक मंथ का एंड डे थर्टी या तो थर्टी फर्स्ट में सिविल रिपोर्ट भेज देता है और उस दिन में जो स्टेटस है वही स्टेटस वहाँ पे रिफ्लेक्ट करता है। मान लीजिए मंथ का बीच में अपने लिमिट एक्सीड कर दिया और उसके बाद फिर से पेमेंट करके लिमिट रिड्यूस हो गया है, तो उस केस में वो अकाउंट ऐसे में नहीं दिखाएगा। उस कस्टमर के लिए यही हुआ था, ग्रेजुअली तीन महीने ऐसा हुआ था, कस्टमर भी ये ध्यान नहीं दिया और बैंक भी उनको बताया नहीं। इसके वजह से ग्रेजुअली तीन महीने ऐसे में हुआ है और अकाउंट एनपी में चला गया था, जो कस्टमर को भी पता नहीं था। जब उन्होंने लोन लेने के लिए गए थे तब ये चीज़ पता चला कि उनका ग्रेजुअली तीन महीने ऐसे में हुआ था और उसको वजह से उनका CIBIL Rank एड हो गया। अभी कस्टमर लोन रिपेमेंट भी कर दिया, फिर भी उनका रैंक अभी एट है। कस्टमर एक बात बोल रहे हैं, ध्यान से सुनिए। उन्होंने ये बोल रहे हैं कि मैंने कोई डिफ़ॉल्टर नहीं हूँ, मेरा कोई लोन राइट ऑफ नहीं है, मैं कोई लोन सेटलमेंट भी नहीं किया हूँ, लोन जो था मैं क्लोज भी कर दिया हूँ, जितना सारा लोन अभी चल रहा है वो भी सही तरह से चल रहा है, फिर भी मेरा CIBIL Rank एट है, जिस कारण से मेरे को लोन नहीं मिल रहा है। ये यंग बंदा है, थोड़ा बहुत इमोशनल हो गया, दुखी भी है, मगर इसको दुख मैं समझ सकता हूँ क्योंकि मैं भी एक बिजनेसमैन हूँ। अब दूसरी तरफ से देखोगे कोई इंडिविजुअल कस्टमर छः महीने के लिए डिले पेमेंट कर रहा है, एक साल का भी डिले पेमेंट है, उसके बाद उन्होंने सही तरह से पेमेंट करना शुरू कर दिया, लोन को क्लोज कर दिया, नया कोई लोन लिया, एक क्रेडिट कार्ड ले लिया, एक गोल्ड लोन ले लिया, उनका स्कोर बहुत जल्दी से जल्दी अच्छा हो जाता है, 750 भी क्रॉस कर जाता है, उनको कोई अच्छा बैंक से लोन भी मिल जाता है। मगर दूसरी तरफ से कोई कंपनी को थोड़ा सा प्रॉब्लम के लिए लोन नहीं मिल रहा है। जिस कस्टमर के बारे में मैं बोल रहा हूँ, उन्होंने जो ओपिनियन दिया है उस ओपिनियन से मैं भी सहमत हूँ।
आप इसमें सहमत रहिए तो ज़रूर कमेंट करके बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि मेरा ये जो मैसेज है सिविल के पास चला जाए। मैं सिविल को यही कहना चाहता हूँ कि कंपनी का जो एल्गोरिदम है उसमें थोड़ा आप देख लीजिए, आपने जो एल्गोरिदम बनाया है बहुत अच्छा बना है, क्योंकि आपका जो क्रेडिट ब्यूरो है सबसे ज़्यादा बैंक फॉलो करते हैं, तो ज़रूर अच्छा होगा। मगर ये छोटा-छोटा प्रॉब्लम के लिए कंपनी को जो लोन नहीं मिल रहा है, इसमें उनको ग्रोथ के लिए बहुत ख़राब होता है। सबसे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है उस टाइम पे जिनका कंपनी थोड़ा बहुत बड़ा है और जहाँ पे बहुत सारा लोग काम भी करते हैं, उस कंपनी को कभी इमरजेंसी आ गया, लोन का ज़रूरत पड़े तो CIBIL Rank की वजह से उनको लोन नहीं मिलता है। तब इंडिविजुअल कंपनी का जो प्रोपाइटर है, पार्टनर है, डायरेक्टर है, सिर्फ उनको ही प्रॉब्लम नहीं होता है, उस कंपनी में जितने सारा लोग काम करते हैं वो लोग भी प्रॉब्लम में फंस जाता है। अब आता है आप ये CIBIL Rank कैसे रेक्टिफाई करोगे, कैसे इम्प्रूवमेंट करोगे। मैं वीडियो को और लंबा नहीं खींचेंगे क्योंकि ऑलरेडी मैं इसके बारे में मेरा वीडियो है, ये वाला वीडियो आप चेक कर लीजिए। यहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया हूँ कैसे आप सिविल रिपोर्ट रीड करोगे, कैसे आप रेक्टिफाई करोगे, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस मैं बताया। तो ये वीडियो चेक कर लीजिए, आपका कोई प्रॉब्लम रहे, CIBIL Rank ख़राब रहे, आप सही कीजिए। मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में देके रखा हूँ, वो वीडियो चेक कर लीजिए। मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं CIBIL score related, loan related topic में रेगुलरली वीडियो बनाता हूँ। उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए। वीडियो एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।